Welcome back दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel tech start पर। तो जैसे कि आपने टाइटल और थंबनेल में देखा, जी हाँ, Realme next month Indian market में अपने 43 इंच और 50 इंच 4K smart TVs को लॉन्च करने वाला है। हालांकि ये जो न्यूज़ है ये कुछ दिनों पहले तक कंफर्म नहीं थी, लेकिन हाल ही में ही Realme India के CEO ने एक ट्वीट को रिप्लाई करते हुए ये डिस्क्लोज किया है कि Realme next month अपनी 50 इंच 4K smart TV को लॉन्च करने वाला है। और आज जस्ट कुछ घंटों पहले ही Realme India के CEO मिस्टर Madhav Sheth ने अपने ट्विटर हैंडल पर ये इमेज पोस्ट करी है, इसमें हम क्लियरली देख सकते हैं Realme के 43 इंच 4K TV को। और लुक वाइज फर्स्ट इंप्रेशन में ये टीवी काफी अच्छी लग रही है, बेजल्स काफी ज्यादा यहाँ पर थिन देखने मिल रहे हैं और यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है 43 इंच 4K smart TV. तो यहाँ पर दोस्तों इस समय इतना तो कंफर्म हो जाता है कि Realme next month अपने 43 इंच और 50 इंच 4K smart TV को लॉन्च करने वाला है। और अगर आपकी नज़र थोड़ी अच्छी है तो आपने ध्यान दिया होगा ये जो इमेज है ये एक लैपटॉप के अंदर दिखाई जा रही है। इसका मतलब ये है कि इस लॉन्च इवेंट में Realme अपने लैपटॉप्स को भी लॉन्च करने वाला है, यानी जो जो MI करता है वो सारी चीज़ें जो है अब Realme को करनी है और वो कर भी रहा है। वेल, दोस्तों हमारे लिए अच्छा है, कंपटीशन क्रिएट होगा तो हमें ही कम प्राइस में प्रोडक्ट्स मिलेंगे। वेल, यहाँ पर बात करी जाए Upcoming smart TVs की, तो अगर आप एक नई टीवी लेना चाहते हो और आप Realme के प्रोडक्ट्स में इंटरेस्टेड हो तो अब यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। ऑलमोस्ट ये महीना खत्म हो चुका है, नेक्स्ट मंथ Realme की टीवीज लॉन्च हो जाएंगे। अगर वो टीवीज अच्छे स्पेक्स के साथ आते हैं तो डेफिनेटली आप उनको बाय कर सकते हो। अब रही बात दोस्तों यहाँ पर एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की, तो डेफिनेटली Realme जो है वो काफ़ी बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट्स को लॉन्च करता है, तो डेफिनेटली इनके जो टीवीज आने वाले हैं वो ज़्यादा महंगे नहीं होंगे। 43 इंच की प्राइसिंग मेरे हिसाब से 30,000 या फिर उसके अंदर ही होगी और 50 इंच की प्राइसिंग 35 से अंदर ही होने वाली है। और दोस्तों अगर हर बार की तरह Realme ने Redmi series के टीवीज़ को कॉम्पीट करने के लिए अपने इन टीवीज़ को लॉन्च किया तो डेफिनेटली दोस्तों दोनों में कंपटीशन होगा। Realme अपने टीवी की प्राइसिंग को कम रखने की कोशिश करेगा और जिस वजह से हमें टीवी में कॉस्ट कटिंग देखने मिलने वाली है, जैसा हमें Redmi के X series में देखने मिली। Redmi ने क्या किया, उन्होंने प्राइस पर फोकस किया, प्राइस को उन्होंने कम से कम से कम रखना चाहा और जिस वजह से उन्होंने अलग अलग जगहों पर कॉम्प्रोमाइज़ किया है, जैसे कि picture quality, display brightness, display panel. तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर थोड़ी प्राइस ज़्यादा भी हो तो चलेगा, लेकिन पिक्चर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। तो आशा करता हूँ कि भाई Realme में हमें अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिले, जैसे Realme के 32 इंच और 43 इंच फुल एच डी टीवीज़ में देखने मिलती है। वेल, यहाँ पर देखने वाली बात यह होगी कि Realme अपने 55 इंच S L E D TV की तरह ही ये टीवीज़ लॉन्च करते हैं, मतलब यहाँ पर भी हमें सेम पैनल देखने मिलता है या फिर कुछ डिफरेंट देखने मिलता है। जो भी हो, अगर Realme पिक्चर क्वालिटी पर फोकस करता है, ब्राइटनेस पर फोकस करता है, अच्छी कॉन्ट्रास्ट जो देखने मिलती है, प्लस हमें साउंड आउटपुट भी अच्छी देखने मिलती है। बाकी सारे फीचर्स तो बाद में आते हैं, लेकिन अगर ये दो चीज़ें साउंड और पिक्चर क्वालिटी अच्छी मिलती है तो डेफिनेटली Realme की टीवीज अच्छे निकल कर आ सकते हैं, वरना अगर सिर्फ Redmi से कॉम्पीट करने के लिए टीवी लाई जा रही हैं तो भैया फिर मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप दूर ही रहिए तो ही सही रहेगा। वेल, आपका क्या ओपिनियन है अपकमिंग Realme टीवीज को लेकर, ये मुझे मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और इस वीडियो का मकसद बस यही था, आपको इन्फॉर्म करना था कि अगर आप कोई नई टीवी ले रहे हो तो थोड़ा सा वेट कर लो, और और भी टीवीज़ हैं और भी ब्रांड्स अपने नए मॉडल्स लॉन्च करेंगे। तो अब यहाँ पर मैं सजेस्ट करूंगा कि ये जो टाइम है ना, ये वेट करने का टाइम है, बिकॉज और लेटेस्ट ऑप्शन आने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, बिकॉज जितने ज़्यादा लाइक्स और कमेंट्स आएंगे इस वीडियो पर, यूट्यूब का एल्गोरिथम इस वीडियो को उतना ही आगे प्रमोट करेगा, जो कि इस चैनल को ग्रो करने में हेल्प करने वाला है। साथ ही साथ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो किस बात की देरी है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पर मैं आपके लिए smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल रहा होगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।